Next question, question says following sets of three forces acts on a, act on a body. Uh, हमें बताना है कि whose resultant can not be zero. Now इस केस में हमें चारों ऑप्शन देखने पड़ेंगे कि, कि इन चारों में से किसका रिजल्टेंट, uh, फोर्स जीरो नहीं हो सकता है। नाउ अपने, uh, पहला ऑप्शन है ten comma ten comma ten, uh, पहले ऑप्शन लिख लेते हैं। दूसरा ऑप्शन है ten comma ten comma twenty, option number अपना थ्री है टेन, comma twenty comma twenty three. दूसरा चौथा ऑप्शन है ten comma twenty comma forty. Now इसको जैसे मैं अपनी क्लासेस में हम बात करते हैं, मैं जैसे पढ़ाता हूँ, हम ये कहते हैं कि अब हम जब क्लास इलेवेंथ में आ गए हैं, इलेवेंथ का सिलेबस पढ़ रहे हैं, तो इस केस में हमारी Mathematics थोड़ी सी बदल गई है। जैसे फॉर एग्जांपल कभी भी मैं अपने क्लासेस में सवाल पूछता हूँ कि बेटा ये बताओ, सिक्स प्लस सिक्स कितना होता है, यूजुअली स्टूडेंट का यूजुअल जो आपने नाइन टेंथ में पढ़ा उसका ऑब्वियसली जवाब है ट्वेल्व। नाउ लेकिन इस केस में हमारा जवाब इलेवेंथ के सिलेबस में आके थोड़ा सा बदल गया है। सिक्स प्लस सिक्स की वैल्यू ट्वेल्व हो ऐसा ज़रूरी नहीं है, ये डिपेंड करेगा अगर ये दोनों वेक्टर क्वांटिटी हैं तो सिक्स प्लस सिक्स की वैल्यू ज़ीरो भी हो सकती है और इनकी हम सिर्फ पॉजिटिव वैल्यू कंसिडर कर रहे हैं, और ट्वेल्व भी हो सकती है और एनीथिंग इन बिटवीन। तो सिक्स प्लस सिक्स ट्वेल्व हो ऐसा ज़रूरी नहीं है, ये छोटे बच्चों वाली बात है। अगर दो वेक्टर हैं जिन दोनों का सेम डायरेक्शन है तो बारह भी हो सकता है, अपोजिट डायरेक्शन में अगर छः और छः दो फोर्सेज लगे हुए हैं या डिस्प्लेसमेंट आपका पहले छः इधर फिर छः इधर है तो ज़ीरो भी हो सकता है। दोनों अगर नाइन्टी के एंगल पे तो सिक्स रूट टू भी हो सकता है। सो इसकी वैल्यू अब हमारे लिए बदल गई है, it is no longer twelve. Alright, again यहाँ पे वेक्टर के सवालों में जो आपको ध्यान देने की ज़रूरत है वो ये है कि दो वेक्टर अगर हम ऐड कर रहे हैं, <clears throat> दो वेक्टर कभी भी आप ऐड करेंगे उनका मैक्सिमम सम पॉसिबल उनके अलजेब्रिक सम से ज़्यादा नहीं हो सकता। तो अब अगर हम कोई भी दो वेक्टर ऐड करें तो उनका अलजेब्रिक सम हमेशा तीसरे वेक्टर से आ, कम ही होना चाहिए। सो अगर हम टेन प्लस टेन को ऐड करें तो टेन क्या बनना पॉसिबल है? आंसर इज यस, डिपेंड करेगा उनके बीच एंगल क्या है। इसको भी हम चाहें तो सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। आ, बल्कि अगर इसे सॉल्व करेंगे, अभी हमने कई सारे ऐसे सवाल सॉल्व किए, एंगल इसका वन ट्वेंटी डिग्री आता है। क्या टेन प्लस टेन के दो वेक्टर हैं उनको ऐड करके हम ट्वेंटी बना सकते हैं? आंसर इज यस. क्या टेन प्लस ट्वेंटी के दो वेक्टर ऐड करके हम ट्वेंटी थ्री बना सकते हैं? आंसर इज यस. क्या टेन प्लस टेन का दो वेक्टर ऐड करके हम उनका सम फोर्टी बना सकते हैं? Answer is no. So which means, uh, ये वाला, uh, वेक्टर सम पॉसिबल नहीं है, या जिनका रिजल्टेंट जीरो आ जाए ये पॉसिबल नहीं है। So which means option number D would be the correct choice.